Shri atmasiddhi shastra का अवतरण आलेखन उन लोगों के लिए है जो लोग धर्म क्षेत्र में तो आ गए हैं पर सांप्रदायिकता में उलझ गए हैं। धर्म क्षेत्र में आकर आध्यात्मिक भावनाओं से भरना था, आत्मा के निकट आना था, आत्मिक गुणों को उजागर करके मुक्ति की के इस पथ पर आगे बढ़ना था। लेकिन param krupalu dev ने देखा कि पूरा समाज जो भी धर्म क्षेत्र में है वो धार्मिक सांप्रदायिकता में उलझ कर रह गया। और आप भी देखेंगे यहाँ पर जितने भी लोग होते हैं सो कॉल्ड रिलीजियस, वो इतने ज़्यादा सांप्रदायिकता में उलझ गए होते हैं कि उन्हें कुछ सच बताने भी जाए तो वो सुनना, समझना, स्वीकारना नहीं चाहते। तो एक खास उन लोगों को एड्रेस करते हुए बताया है। और स्टार्टिंग की गाथा में बता दिया था कि कोई क्रियाजड़ हो गए शुष्क ज्ञान में कोई। धर्म क्षेत्र में दो प्रकार के जीव हैं, कोई जड़ क्रिया में उलझ गए हैं और उसी को moksha marg मानते हैं, कोई शुष्क ज्ञान में उलझ गए। अब जड़ क्रियावादी जीव कैसे होते हैं वो सारी बातें बातें अभी तक जो इन्होंने गाया स्टार्टिंग की चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, इन पांच गाथाओं में हमने उसका स्वरूप देखा था। हाँ, एक काम करें, आज पूरे मतार्थे की गाथाएं पहले की पांच भी ले लेते हैं और फिर ये तीन लेते हैं।
जो स्वरूप समझे बिना पाया दुख अनंत, समझाया वह पद नमो श्री सदगुरु भगवन।
बाय त्याग पर ज्ञान नहीं वे माने गुरु साथ, अथवा निज कुल धर्म के ही गुरु में करे ममत्व।
जो जिन देह प्रमाण और समवसरणादि सिद्धि, वर्णन समझे जीन का रोक रखी निज बुद्धि। प्रत्यक्ष सदगुरु योग में वरते दृष्टि विमूढ़, असद्गुरु को दृढ़ करे निज मानार्थे मुख्य।
देवादि गति भेद में जो समझे श्रुत ज्ञान, माने निज मत का आग्रह मुक्ति निदान। समझे स्वरूप न वृत्ति का करे व्रत अभिमान। ग्रहे नहीं परमार्थ को लेने लौकिक मान।
अथवा निश्चय नय ग्रहे मात्र शब्द में खोय, लोपे सद्व्यवहार को साधन रहित होय। ज्ञान दशा पाए नहीं साधन दशा न कोय, पावे उनका संग जो वो डूबे भव में।
वह भी जीव मतार्थ में निज मानादि में जाए। पाए नहीं परमार्थ को अनधिकारी कहा।
श्री atmasiddhi shastra का अवतरण आलेखन उन लोगों के लिए है जो लोग धर्म क्षेत्र में तो आ गए हैं पर सांप्रदायिकता में उलझ गए हैं। धर्म क्षेत्र में आकर आध्यात्मिक भावनाओं से भरना था, आत्मा के निकट आना था, आत्मिक गुणों को उजागर करके मुक्ति की के इस पथ पर आगे बढ़ना था। लेकिन param krupalu dev ने देखा कि पूरा समाज जो भी धर्म क्षेत्र में है वो धार्मिक सांप्रदायिकता में उलझ कर रह गया। और आप भी देखेंगे यहाँ पर जितने भी लोग होते हैं सो कॉल्ड रिलीजियस, वो इतने ज़्यादा सांप्रदायिकता में उलझ गए होते हैं कि उन्हें कुछ सच बताने भी जाए तो वो सुनना, समझना, स्वीकारना नहीं चाहते। तो एक खास उन लोगों को एड्रेस करते हुए बताया है। और स्टार्टिंग की गाथा में बता दिया था कि कोई क्रियाजड़ हो गए शुष्क ज्ञान में कोई। धर्म क्षेत्र में दो प्रकार के जीव हैं, कोई जड़ क्रिया में उलझ गए हैं और उसी को moksha marg मानते हैं, कोई शुष्क ज्ञान में उलझ गए। अब जड़ क्रियावादी जीव कैसे होते हैं वो सारी बातें बातें अभी तक जो इन्होंने गाया स्टार्टिंग की चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, इन पांच गाथाओं में हमने उसका स्वरूप देखा था कि जड़ क्रियावादी मतार्थी जीव कैसा है। अब हम देखेंगे शुष्क ज्ञानी मतार्थी जीव कैसा है। ये इन नेक्स्ट तीन गाथाओं में आएगा। स्टार्टिंग में तो खाली ब्रॉड क्लासिफिकेशन था कि कोई क्रियावादी है, कोई शुष्क ज्ञानी। अब उसको डिटेल में यहाँ पर दिया, जो पहले पांच हम कर चुके हैं, अब नेक्स्ट थ्री पर हम लोग जा रहे हैं। They are really worth listening. Now we come to the next plot के मतार्थी जीव में जो शुष्क ज्ञानी है वो कैसा है? आप पढ़ सकते हैं गौतम प्रभु। संबंध से शुरू करो।
गाथा उनतीस से इकतीस। संबंध। पूर्व की पांच गाथाओं में जड़ क्रियावादी मतार्थी जीवों के लक्षणों को स्पष्ट करने के पश्चात अब तीन गाथाओं में शुष्क ज्ञानी मतार्थी जीवों के स्वरूप को उजागर कर रहे हैं। श्री atmasiddhi shastra में धर्म संप्रदायों के क्षेत्र में स्वरूप को समझे बिना धार्मिक क्रियाकांड करते हुए जीवों को मतार्थी जीव कहा है। यह मतार्थी जीव दो प्रकार के होते हैं, जड़ क्रियावादी और शुष्क ज्ञानी। जड़ क्रियावादी जीवों को अपनी क्रियाकांडों का आग्रह होता है। उन क्रियाओं से स्वयं में गुण विकास की कोई चेष्टा मतार्थी जीव नहीं करते, परंतु उनसे स्वयं के मान और मत को दृढ़ करने के हीन कार्य में लगे रहते हैं। यह मतार्थी जीव धर्म क्षेत्र में होने पर भी धर्म से कोसों दूर रहते हैं। इसी प्रकार से शुष्क ज्ञानी मतार्थी जीव भी सतशास्त्रों में उलझे रहते हैं, परंतु उसमें सत्य का साक्षात्कार नहीं कर पाते। ऐसे जीवों के प्रमुख लक्षणों को अब यहाँ पर स्पष्ट किया है।
धर्म क्षेत्र में आकर भी कोई धर्म से कोसों दूर रह जाए, उसे क्या कहोगे? क्या कहोगे? जैसे चलो एक सिंपल सा एग्जाम्पल लो, सामने भोजन है, थाली है, अपना चहीता भोजन है, खिचड़ी विचड़ी नहीं है, प्रॉपर जो चाहिए वो सारा अपना मनपसंद भोजन है, और फिर भी तुम भूखे रह जाओ, इसे क्या कहोगे? हाँ, अभागा। ओके, ये अभागापन क्यों है? कभी कभी क्या जीवन में ऐसा हुआ है कि सामने खाना है और फिर भी नहीं खाया? किस कारण से ऐसा होता है? क्रोध। सोचो सोचो कारण। गुस्सा है, स्वास्थ्य, स्वास्थ्य अच्छा नहीं है, सामने भोजन पड़ा है पर स्वास्थ्य अच्छा नहीं है तो नहीं खाओगे। क्रोध है तो सामने अच्छा से अच्छा भोजन में मेरे को भूख नहीं आज, लेकिन एक्चुअल में you know you are angry. और किसी ने कुछ कहा, मन किसी और में उलझा हुआ है, हम्म कहीं ना कहीं मन नहीं, वो तो बीमार में आ गया, लेकिन हाँ तुम्हारा मोस्ट फेवरेट पर्सन नहीं है तो तुम्हारा फेवरेट फूड भी सामने है तो तुम्हें खाने का मन नहीं करेगा। एनफ है मेरे लिए, इतनी एनालॉजीज एनफ है। तो तुम सोचो, जब भीतर अनंतानुबंधी क्रोध होता है ना, क्रोध के साथ सारे ही होते हैं, मान माया लोभ, तब हम धर्म क्षेत्र में आके भी ना धर्मात्मा तक नहीं पहुंच पाते, हम सांप्रदायिकता में उलझ जाते हैं, Sadguru तक पहुंच ही नहीं पाते।
क्यों नहीं पहुंच पाते? पहला कारण, क्या हमारे भीतर अनंत अनुबंधी, अनंत संसार में परिभ्रमण कराने वाला अभी क्रोध पड़ा हुआ है। दूसरी बात क्या कही थी? बीमार हो। सच में अभी तुम्हारे अंदर बहुत वृत्तियां पड़ी हुई है, इतनी सारी वृत्तियां पड़ी है। कौन कौन सी वृत्तियां होती है? आहार, भय, मैथुन और परिग्रह, ये चारों वृत्तियां। इतनी वृत्तियां पड़ी है, इंटेंसली पड़ी है, तो उस कारण से सामने कोई धर्म क्षेत्र है, सामने कोई सदगुरु है, लेकिन तुम उनके द्वारा दिया हुआ मोक्ष मार्ग नहीं ले पा रहे। और तीसरा, जैसा कि बोला, विषय वृत्तियों में ही आ जाता है कि मन किसी और में है। सदगुरु तुम्हारे सामने है, सदगुरु तुम्हारे जीवन में है, और फिर भी तुम्हारा मन अपने परिवार में, बच्चों में, वस्तुओं में, उसमें इतना ज्यादा उलझा हुआ है, खास करके पारिवारिक लोगों में इतना ज्यादा उलझा हुआ है कि तुम सदगुरु की महत्ता ही नहीं कर पाते। और महत्ता नहीं करोगे तो क्या होगा? उनका गुण दर्शन कैसे होगा? उनकी दशा दर्शन कैसे होगा? जब दशा दर्शन ही नहीं होगा तो जब जरूरत पड़ेगी ना, तब उनको यूज करोगे। और ये मैंने क्या कहा, ये स्वार्थ है। लेकिन जरूरत पड़े तब इस्तेमाल करो, ये ये मोक्ष मार्ग नहीं है। लेकिन तुम्हें अकारण उनके गुण दिख रहे हैं, अकारण उनकी दशा दिख रही है, ये मोक्ष मार्ग है। तो धर्म क्षेत्र में आकर भी धर्म से कोसों दूर कौन है? अनंतानुबंधी क्रोध वाले या खूब सांसारिक वृत्तियां जिसमें भरी पड़ी है वो। इसी प्रकार से शुष्क ज्ञानी मतार्थी जीव, पढ़ो, यहीं से पढ़ना शुरू करो।
इसी प्रकार से शुष्क ज्ञानी मतार्थी जीव भी सत्शास्त्रों में उलझे रहते हैं, परंतु उसमें सत्य का साक्षात्कार नहीं कर पाते। ऐसे जीवों के प्रमुख लक्षणों को अब यहाँ पर स्पष्ट किया है।
सत्य शास्त्र में उलझ कर सत्य का साक्षात्कार नहीं कर पाते, इसका एक ही कारण है, ओनली वन रीजन, किसी भी चीज का स्वरूप डिटेल में नहीं समझते। ये गो टू गाथा वन, जहां तुम्हें लगे ना वाई ऐसा क्यों हुआ, किसी भी गाथा पे तुम्हें लगे या कहीं भी मेरे किसी भी शब्दों में लगे कि सत्य शास्त्रों में उलझते हैं लेकिन सत्य का साक्षात्कार नहीं कर पाते, the question arise why, सत्य शास्त्र है तो सत्य का साक्षात्कार क्यों नहीं? रेफर टू गाथा नंबर वन, क्योंकि वो स्वरूप समझे बिना शास्त्र अभ्यास करते हैं। आगे
अब मतार्थी जीव के दूसरे प्रकार शुष्क ज्ञानी जीवों का वर्णन आरंभ करने के लिए यहाँ अथवा शब्द का उपयोग किया है।
मतार्थी जड़ क्रियावादी एकांत क्रियाओं का आग्रह रखते हैं तो शुष्क ज्ञानी एकांत ज्ञान का आग्रह रखते हैं। हालांकि उनका ज्ञान कितना ही बार यथार्थ प्रतीत होता है, न्याय और तर्क संगत होता है, परंतु उसमें मात्र तथ्य की पुष्टि होने की संभावना बनती है, जीवन की गुणवत्ता नहीं बदलती। साधक जीव का समूचा पुरुषार्थ जीवन में गुण विकास करने का होता है, परंतु मतार्थी जीव इस महत्वपूर्ण रूपांतरण से सदा अनभिज्ञ बना रहता है।
धर्म क्षेत्र में आकर जो समूचा पुरुषार्थ है, लक्ष्य है, वो केवल एक है, गुण विकास करने का या फिर कॉन्शियसनेस को एक्सपैंड करने का, चेतना को व्यापक बनाने का। एक ही बात है, चेतना व्यापक हुई इसका मतलब ही है कि गुणों का विस्तार और विकास हो रहा है। लेकिन मतार्थी जीव गुण विकास पर उसकी कोई दृष्टि नहीं है। इसलिए बार बार इंट्रोस्पेक्ट करने को कहते हैं कि फिगर आउट करो कहाँ चेंज आया, दो महीने पहले थे और आज हो, उसमें कोई रूपांतरण आया कि नहीं। एंड I am sure क्या आया होगा।
निश्चय और व्यवहार नय क्या है? जैन शास्त्रों में किसी पदार्थ को समझाने के लिए दो प्रमुख अपेक्षाओं का आधार लिया जाता है। इन अपेक्षाओं को नय कहते हैं। एक व्यवहार नय है और दूसरा निश्चय नय। व्यवहार नय पदार्थ के बाह्य स्वरूप का वर्णन करता है जो कि परिवर्तनशील है, अनित्य है, परंतु निश्चय नय पदार्थ के अंतरंग स्वरूप के विषय में कथन करता है जो कि शाश्वत है, नित्य है। व्यवहार नय पदार्थ की वर्तमान अवस्था को केंद्र में रखकर उसका वर्णन करता है, परंतु निश्चय नय में पदार्थ के त्रिकालिक स्वरूप जो सदा काल एक जैसा रहता है की प्रस्तुति होती है। उदाहरण के लिए मिट्टी से घड़ा बनता है, बर्तन बनते हैं, खिलौने बनते हैं। ये घड़ा, बर्तन, खिलौने सब कुछ व्यवहार नय से कहा जाता है क्योंकि इनका अस्तित्व क्षणिक है, परिवर्तनशील है। यहाँ मिट्टी का होना निश्चय नय से है क्योंकि चाहे अवस्थाएं कितनी भी बदल जाए, परंतु मिट्टी का मूल स्वभाव सदा एक जैसा ही रहता है।
व्यवहार और निश्चय का भेद पता है। बीइंग अ स्पिरिचुअल ऑर्गेनाइजेशन हमें कुछ चीज़ों के, कुछ वर्ड्स के एस्पेक्ट एंड पर्सपेक्टिव्स बिल्कुल क्लियर होने चाहिए। व्यवहार नय वस्तु की वर्तमान स्थिति के बारे में बताता है जो बदल रही है, और निश्चय नय उसकी वह दशा बता रहा है जो हमेशा एक जैसी रहती है। तो घड़े, मिट्टी के बर्तन, खिलौने, उन सब से बात की, उन सब में कांस्टेंट क्या है? मिट्टी। और उसमें जो वेरिएबल है, चेंज हो रहा है, वो उसका बाह्य स्वरूप। सोने की बात करते हैं कि सोने के अलग अलग आभूषण बना दिए, पर उन सब में कांस्टेंट क्या है?
आपकी बात कर लो, आप पे अलग अलग समय पर अलग अलग भाव आते हैं। कभी क्रोध का भाव, कभी मान का भाव, कभी क्षमा का भाव, कभी विनम्रता का भाव। तो जो पलट रहा है वो सब क्या है? व्यवहार में। लेकिन इन सब में बीच में केंद्र में तुम चैतन्य हो, तुम आनंद से भरे हुए हो, प्रेम से भरे हुए हो, शांति से भरे हुए हो। अभी तुम ये तीन शब्द ही ले रहे हैं, जे एल पी हमने एक नया वो पक्का किया है, जॉय लव एंड पीस। तुम ये हो, तुम इनके अलावा कुछ नहीं हो। जब ये दृष्टि जाए तो ये क्या है? निश्चय नहीं। तुम क्रोधी हो, मानी हो, बेवकूफ हो, होशियार हो, सुंदर हो, कुरूप हो, समझदार हो, बेवकूफ हो, what ever, ये सब क्या है? बदल रहा है। इसलिए व्यवहार नहीं। जो बदल जाए वो व्यवहार नहीं, और जो सदा के लिए स्थिर है वो क्या है? हमारा आंतरिक जॉय, लव एंड पीस, आनंद, प्रेम और शांति, ये स्थिर है। तो हमें उस स्थिर तत्व तक पहुंचना है, जो बदल रहे हैं उसमें नहीं उलझना, और जो इस बदलते हुए परिवर्तनों के बीच हमें उस स्थिर तत्व तक ले जाए, यही तो अध्यात्म का मार्ग है। और क्या है अध्यात्म का मार्ग? इतना ही है। हमारी सनातन वस्तु हमारे पास है और वो आनंद, प्रेम, शांति से भरी पड़ी है, लेकिन अपनी अवस्थाओं में उलझकर हम उसका अनुभव नहीं कर पा रहे, डिपेंडेंसी बढ़ा रहे। अंदर की वस्तु इंडिपेंडेंट है और बाहर की सब अवस्थाएं it is relative to something और dependent on someone. Yes और नो? तुम किसी बेवकूफ के एंगल से, पर्सपेक्टिव से तुम समझदार हो, लेकिन किसी होशियार के पर्सपेक्टिव से तुम बेवकूफ हो। तुम किसी कुरूप के एंगल से बड़े सुंदर हो, पर किसी मिस वर्ल्ड के एंगल से तुम कुरूप दिख सकते हो, कुछ भी हो सकता है। सो, जो रिलेटिव ट्रुथ्स हैं, they are not you, the absolute truth is you. व्यवहार नहीं मतलब रिलेटिव ट्रुथ वो नकारा नहीं जा सकता, वो है, लेकिन वो हमेशा रहता नहीं है, वो बदलता है। और जो बदल रहा है उसके पीछे हम क्यों भागे? हम उसके पीछे भागे जो शाश्वत है, the absolute truth. सो व्यवहार नहीं is relative truth और निश्चय नहीं is absolute truth.
शुष्क ज्ञानी मतार्थी जीव निश्चय नय के सिद्धांतों को पढ़ता है और दोहराते रहता है। वह कहता है कि चैतन्य आत्मा तो सदा ही शुद्ध है, कर्मों की कोई मलिनता उसमें प्रवेश नहीं कर सकती। कर्म तो जड़ वस्तु है, उससे चैतन्य आत्मा पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता इत्यादि। मतार्थी जीव ऐसी बातों को दोहराते हुए वास्तविक moksha marg से भटक जाता है और केवल शब्दों की रमणीयता में अटक जाता है। अभी के समाज में भी ऐसे कितने ही जीव हैं जो निश्चय नय का आधार लेकर व्यवहार शुद्धि के मार्ग को नजरअंदाज कर देते हैं। ऐसे जीवों के जीवन में प्रत्येक उदय काल में मोह और कषाय प्रेरित व्यवहार होता है, जिसके परिणाम स्वरूप वो moksha marg से सदा दूर ही रहते हैं।
बातों में क्या करते हैं? मैं तो शुद्धात्मा हूँ, मेरे अंदर कोई कर्मों का प्रवेश नहीं होता। कितने ही हैं ऐसे, कितने ही पक्ष हैं, खाली जैनों में ऐसे नहीं, कितने दर्शन के दर्शन इसमें उलझे हुए हैं। हम में क्या घुसा, हम तो आत्मा है, चिदानंद रूपी, शिवोहम शिवोहम गा रहे हैं। लेकिन जैसे ही कोई व्यवहार में कर्म का उदय आता है तो उस उदय काल में मोह और कषाय से प्रेरित होकर उनका व्यवहार होता है। उनका देखोगे व्यवहार तो मैं खूब राग है, खूब द्वेष हो रहा है, खूब क्रोध मान माया लोभ आदि कषाय में उलझे हैं। समझ जाओ ये एकांत निश्चय आग्रही जीव है, एकांत दृष्टि इसने पकड़ ली है। थर्टीएथ का था,
ज्ञान दशा पाए नहीं, साधन दशा न कोई, पावे उनका संग जो वो डूबे भव में ही। इस गाथा में मतार्थी जीवों के संग का कैसा परिणाम होता है इसे स्पष्ट किया है। एक तरफ शुष्क ज्ञानी मतार्थी जीव केवल निश्चय नय का आधार लेकर व्यवहार शुद्धि के साधनों जप, तप, सत्संग, ध्यान आदि का त्याग कर देता है, तो दूसरी ओर जड़ क्रियावादी मतार्थी जीव साधनों का स्वरूप समझे बिना जड़ता पूर्वक तप तप जप तप आदि में रचा पचा रहता है। इन दोनों ही प्रकार के जीवों को यथार्थ moksha marg की कोई पहचान नहीं होती है, जिसके परिणाम स्वरूप इनके जीवन में किसी भी प्रकार का कोई गुण विकास देखने में नहीं आता है। जिस प्रकार के उदय प्रसंग आते हैं उनमें यह मतार्थी जीव संपूर्ण आसक्ति, अज्ञान और अहंकार के साथ नए कर्मों में बंधते जाते हैं और भव प्रपंच को समेटने के बदले उसका विस्तार करते जाते हैं। श्रीमद जी कहते हैं कि ऐसे मतार्थी जीवों का जो भी संग करता है वह भी निश्चित ही भव समुद्र में डूब जाता है।
identify these people if they are around you. सबसे पहला काम है आइडेंटिफाई करो कि कौन है ऐसे एकांती जीव आपके जीवन में, क्योंकि अगर आप उनका संग करेंगे तो निश्चित, यहाँ पर कह दिया है कोई डाउट के बिना कि अगर आप उनका ज्यादा संग कर रहे हैं, परिचय कर रहे हैं, संग और परिचय ऐसी चीजें हैं ना जो प्रभावित किए बिना नहीं रहती। कहते हैं ना जैसा संग वैसा रंग। तो संग और परिचय जितना बढ़ेगा किसी के साथ, वो प्रभावित किए बिना रह ही नहीं सकता। शुरू शुरू में तुम कहोगे नहीं मेरा दोस्त स्मोक करता है तो ठीक है, उसके साथ में खाली बैठा हूं, मैं तो इनफैक्ट उसको मना कर रहा हूँ कि तू स्मोक मत कर, डिब्बी दिखाता हूँ कि देखो इस पर लिखा है it is injurious to health, मैं तो करता ही नहीं। लेकिन तुम उसके संग और परिचय में छह महीने भी रह लिए ना, एक दिन तुम्हें मन करेगा ला एक आध ना मैं भी पी लूं। हमेशा कोई भी आदत पहले दिन से आदत होती ही नहीं।
Do we agree? कोई भी आदत पहले दिन से आदत होती ही नहीं, लेकिन कोई ना कोई ऐसा संग और परिचय होता है जिस परिचय में प्रगाढ़ काल के लिए, काफी समय के लिए जब हम रहने लगते हैं तो रहने के कारण वह हमारे पर अपना असर छोड़ती है। तो फिगर आउट, तुम्हारे फर्स्ट सर्कल में भी अगर कोई ऐसा है ना जो एकांतवादी है, मेक श्योर कि हम उसको धीरे धीरे साइड करें, क्योंकि जितना गहरा परिचय होगा निश्चय रूप से उसका प्रभाव पड़े बिना नहीं रहेगा। या तो टेल these people, अगर वो फर्स्ट सर्कल के हैं, don't talk with me on this topic. अगर तुम्हारा concept of religion is different and my concept of religion is different, then it is better to stay together, but let us not talk on this topic. ये चीज मैं बहुत करती थी। मेरे भी आसपास के जो लोग थे वो मानते नहीं थे, श्रीमद जी को ही नहीं मानते थे। गृहस्थ में है, तुम उनको कैसे गुरु मान सकते हो, उन्होंने प्रत्यक्ष गुरु की बात की है, वो प्रत्यक्ष कहाँ है, लॉट ऑफ थिंग्स। बट भाई मेरे लिए तो पूरा वो एक वेदन का विषय था, मैं कैसे समझाऊं। आज वो लोग सब मुझको मान रहे हैं, मुझको फॉलो भी करते हैं, लेकिन उस टाइम अगर मैंने उनकी बहुत सुनी होती और अपने दिल की बात को नजरअंदाज किया होता तो क्या आज मैं यहाँ पर हो सकती थी? Not possible. जब तुम्हें तुम्हारे दिल ने गवाही दे दी कि यही है जो मेरे moksha marg के दाता प्रणेता है, तो अब जो लोग इनके अगेंस्ट बातें कर रहे हैं ना, टेल देम, हाथ जोड़ के बोलो, तुम्हें नहीं समझ में आते, we respect your feelings, we respect your perspective, but let's not talk upon this subject from now onwards. Close the door, shut the door. क्योंकि जिसके साथ वो बातों के लिए भी संग और परिचय किया, वो प्रभाव डाले बिना नहीं रहेगा। सो, और ऊपर से क्या होगा, डूबे भव माही, वह जीव संसार समुद्र में, भव समुद्र में निश्चित रूप से डूब जाता है। इतना तो कहने का हक अपने आपके पास होना चाहिए कि नहीं? क्योंकि अगर हम ये भी नहीं कह पाएंगे और वो बातें सुनते रहेंगे तो सुनना भी शल्य के जैसा होता है। अंदर सुनते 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 किसी दिन ऐसा घाव लग जाएगा ना कि उससे बाहर निकलना मुश्किल होगा। तो do this Daya on yourself कि जो लोग इस मार्ग को नहीं मानते उनसे ज्यादा बातें करने में उलझो मत।
मतार्थी जीव चाहे कितने भी ज्ञान संपन्न बातें करे अथवा कैसे भी जप तप आदि साधन करे, परंतु उससे उसकी अज्ञानता में कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। यदि अज्ञान और अहंकार टले तो निश्चित ही कर्म बंध की प्रक्रिया शिथिल होती है, परंतु मतार्थी जीव के ज्ञान वचन में उसका अज्ञान नहीं टलता।
और क्रियाकांडों से अहंकार नहीं टूटता। मतार्थी जीव का लक्ष्य और बाह्य प्रवृत्ति ज्ञानी के लक्ष्य और प्रवृत्ति से एकदम विपरीत होती है।
मतार्थी जीव कैसा है? उसके ज्ञान से अज्ञान नहीं टल रहा, उसकी क्रियाओं से अहंकार नहीं टल रहा, दोनों कुछ भी टलता नहीं है और वो जैसा है वैसा का वैसा बना रहता है। उल्टा एक नया प्रॉब्लम आ जाता है, आग्रह। अज्ञान और अहंकार तो नहीं टला, ये तीसरी बीमारी आ गई, आग्रह। जो मैं कर रहा हूँ वही ठीक है। नेक्स्ट,
आत्म स्वभाव में रमन कर रहे ज्ञानी के वृत्ति और प्रवृत्ति पर प्रकाश डालते हुए param krupalu dev वचनामृत चार सौ सत्तासी में लिखते हैं, इतनी बात का निश्चय रखना योग्य है कि ज्ञानी पुरुष को भी प्रारब्ध कर्म भोगे बिना निवृत्त नहीं होते और बिना भोगे निवृत्त होने की ज्ञानी को कोई इच्छा नहीं होती। ज्ञानी के सिवाय दूसरे जीवों को भी कितने ही कर्म हैं कि जो भोगने पर ही निवृत्त होते हैं, अर्थात वे प्रारब्ध जैसे होते हैं। तथापि भेद इतना है कि ज्ञानी की प्रवृत्ति मात्र पूर्वापार्जित कारण से होती है और दूसरों की प्रवृत्ति में भावी संसार का हेतु है, इसलिए ज्ञानी का प्रारब्ध भिन्न होता है।
कितनी सुंदर बात कही। ज्ञानी की दशा दिखाई है। ज्ञानी की दशा कैसी है? कर्म का उदय ज्ञानी के जीवन में भी होता है और अज्ञानी के जीवन में भी। श्रीमद जी की कहीं कोई एक पंक्ति है कि ज्ञानी के अज्ञानी जन सुख दुख रहित न कोई। पर भेद क्या है? अज्ञानी वेदे रोए के, ज्ञानी वेदे जोए। ज्ञानी देख के उसको वेदता है, है तो है, और अज्ञानी रो रो के उसका उसकी वेदना में पड़ा रहता है। दोनों के जीवन में कर्म का उदय निश्चित रूप से होता है, लेकिन ज्ञानी के कर्म का उदय कैसा है? पूर्वो उपार्जित कर्म का उदय देखते हैं और इस तरह भोगते हैं। ज्ञानी के कर्म का जो भी उदय आ रहा है, सुख रूपी उदय या दुख रूपी, अनुकूलता रूपी उदय या प्रतिकूलता रूपी उदय, वो हर उदय के पीछे कारण कहाँ देखते हैं? भूतकाल में, पूर्व में, कि पूर्व में कारण दिया था उसका कार्य हो रहा है। देखो ज्ञानी का पर्सपेक्टिव दिखा रहा है कि अगर अभी हमारे को जीवन में कोई तकलीफ आई है तो कारण कहीं पूर्व में दिया था, उसका वर्तमान में भुगतान हो रहा है। या अगर जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं हैं तो भी कारण पूर्व में दिया था, वर्तमान में उसका उदय आया। ये ज्ञानी की दृष्टि है। और अज्ञानी की दृष्टि कैसी होती है? वो पूर्व को इतना अकाउंट में लेता ही नहीं कि मैंने ही पूर्व में किए थे, वह कर्म उदय में आए हैं। वो दुख आता है तो देखता रहे ये टले तो कैसे मैं आगे का भविष्य का जीवन अच्छा जीऊं, या सुख आता है तो सोचे इसको कैसे स्थिर रखूं ताकि आगे जीवन मेरा सुरक्षित रहे।
तुम समझ रहे हो, ज्ञानी और अज्ञानी की दृष्टि में दिन रात जितना फर्क है। वो हर चीज को देख रहा है पूर्वा उपार्जित कर्म, पूर्व में जो कर्म किया था उसका उदय आया है। लेकिन अज्ञानी हर कर्म को रिलेट करता है कि अनुकूलता है, पैसा है अच्छा खासा, तो अच्छे से एफ डी में डाल के रखो, अच्छे से उड़ाओ, घूमो फिरो, व्हाटएवर, ताकि भविष्य में हमें इस तरह का सुख मिले। हर चीज को भविष्य से रिलेट कर रहा है। ये एकदम दृष्टि का भेद ऐसा है जो ज्ञानी को ज्ञानी बनाता है और अज्ञानी को अज्ञानी बनाता है। Have you ever thought about this? तुम्हारे हर कर्म भविष्य सन्मुख होकर होते हैं, हाँ कि नहीं? तुम कमाने भी जाते हो ना तो भविष्य की सिक्योरिटी के लिए, तुम वेकेशन पर भी जाते हो ना तो भविष्य की सिक्योरिटी के लिए, अरे थोड़ा ब्रेक लेके आएंगे तो यहाँ आकर अच्छे से काम होगा। तुम हर चीज जो भी करते हो ना उसमें कहीं ना कहीं भविष्य की सुख सुविधा या सुरक्षा उसका लक्ष्य होता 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 है। लेकिन ज्ञानी जो कुछ भी करता है वो किस लिए कर रहा है? पूर्व कर्म का उपार्जन है, वर्तमान में भोग रहे हैं, भविष्य तो ये भोग कर निवृत्त हो रहे हैं, भविष्य में जो भी होना होगा वो होगा, हमारे को भविष्य से कोई लेना देना नहीं। इस दृष्टि को अगर हम परिवर्तित कर दें, यहीं से तुम्हारे ज्ञान दशा और साधन दशा बदल जाएंगे। ये बहुत बड़ी बात है। आज से इतना भी हम परिवर्तन ला सकते हैं क्या कि कोई भी प्रतिकूल कर्म का भी उदय आ रहा है ना तो उसको पूर्व उपार्जित कर्म के अंदर डालो। मेरे को इतना जुकाम है आजकल, इतना जुकाम, लेकिन क्या इसको मैं देखती हूँ कैसे? पूर्व कर्म उपार्जित। और वो दो चार जन्म पहले नहीं, अभी स्विट्जरलैंड की बर्फ ही और क्या, वो भी तो पूर्व हो गया, पूर्व कर्म उपार्जित है। लेकिन अब इससे छुटकारे के लिए मैं बार बार मेरे लक्ष्य में ही आया, अरे ये हो रहा है, सत्संग कैसे होगा, ये हो रहा है तो आगे के सारे मेरे प्रोग्राम्स कैसे चलेंगे, मेरा मेरा शेड्यूल कैसे प्लान करूं, नथिंग लाइक that. है तो है, पूर्व उपार्जित कर्म का उदय है, इस उदय में मैं क्या कर सकती हूँ, फोकस ऑन that. लेकिन इस उदय से भविष्य कैसे सुधरेगा, संवरेगा, सुरक्षित रहेगा, no thought about it. That is the difference. Is that acceptable? बहुत बड़ा दृष्टिकोण परिवर्तन दे रही हूँ और ये प्रैक्टिस से आता है। जब तक ये सहज नहीं है ना, एक पल आएगा कि जब तुम भी उस दशा में आ जाओगे तो ये सहज हो जाएगा। मेरे लिए सहज है, मुझे सोचना नहीं होता। लेकिन जब तक ये सहज नहीं होता तब तक सोच सोच कर इसको अपने जीवन के अलग अलग प्रसंगों में लाना होता है। भले ना फिर तुम पैसा इकट्ठा करते हो तो भविष्य की सुरक्षा तो बाय प्रोडक्ट है उसका, वो आनी ही आनी है, लेकिन तुम्हारे सोचने का फाउंडेशन ये नहीं होना चाहिए।
आपका स्वास्थ्य अच्छा रहता है तो आप इडर का पहाड़ आराम से चढ़ जाओगे, that is a by product. लेकिन स्वास्थ्य अच्छा रहे ताकि मैं ईडर का पहाड़ चढ़ जाऊं, ताकि मैं अष्टापद पर्वत, वहां जा रहे थे हम, कहाँ जा रहे थे बीच में, कैलाश, कैलाश की यात्रा कर लूं। कैलाश की यात्रा अभी वर्तमान में है कि भविष्य में? भविष्य में भी नहीं दिख रही मुझे तो, जिस तरह से फेफड़े दम तोड़ रहे हैं मुझे तो भविष्य में भी नहीं दिख रही। लेकिन ठीक है, अगर भविष्य, हाँ ये ऐसे मुझे देख रहे हैं जगदीश चोटला प्रभु कि आपने तो सारी यात्रा ही उड़ा डाली। Whatever whatever you are doing और whatever you are getting in this present moment, वो किस लक्ष्य से होना चाहिए? पूर्व उपार्जित कर्म। और उसमें बेस्ट करना है विवेक और वैराग्य से भरकर। आएगा अभी साधन दशा, ज्ञान दशा। ज्ञान दशा विवेक तक ले जाती है, साधन दशा वैराग्य तक ले जाती है। अभी पूरा एक नया प्रचार खुलेगा इसके ऊपर। लेकिन करना किस तरह से है? पूर्व उपार्जित कर्म, और अब उसमें मुझे ऐड क्या करना है तो विवेक और वैराग्य रूपी दो साधन। देखते हैं आगे। सो ज्ञानी और अज्ञानी की दृष्टि का भेद पता चल गया।
अहो अहो श्री Sadguru करुणा सिंधु अपार, इस पामर पर प्रभु किया अहो अहो उपकार।